नमस्कार साथियों, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी। साथियों, आज हम आपके लिए इस वीडियो में बताने वाले हैं, अगर आपको आंव है, मरोड़ है, दस्त लगते हैं, उल्टियाँ लगती है, या आपका जी मितली रहता है, या आपको पेट में गर्मी हमेशा बनी रहती है, गर्मी जनित जितने भी आपके रोग हैं, चाहे लीवर पे गर्मी हो, पेट में गर्मी हो, या आपको खूनी दस्त अगर लगे हुए हो, पेट में किसी भी प्रकार का कोई भी infection हो, उस infection को ठीक करने के लिए आज हम आपको बहुत ही बेहतरीन औषधि बताने वाले हैं। बिल्कुल सस्ता सा उपाय है, आप अपने घर पर भी इसको बड़ी आसानी से कर सकते हो। मेरे सामने देख सकते हैं एक बहुत ही अच्छा पेड़ है, आम का पेड़। साथियों, आम का पत्ते का प्रयोग करके, aam ke patte का प्रयोग करके आप अपने पेट की बीमारी को ठीक कर सकते हो। अगर आपको खूनी दस्त लगे हुए हो या फिर आपको खूनी बवासीर हो तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही अच्छा काम करती है। साथियों, आपको करना क्या है, ये देखिए aam ke patte हैं, आपको ये ब्राउन वाले जो कच्चे पत्ते हैं ये नहीं लेने हैं, लाइट ग्रीन वाले पत्ते ये भी आपको नहीं लेने हैं, आपको लेने हैं डार्क ग्रीन जो अच्छे से पके हुए हो, इस प्रकार वाले पत्ते। ये आपको तोड़ने हैं पाँच से सात पत्ते, ठीक है। और इसके जो बीच वाली डंडी है ये निकाल देनी है, सिर्फ पत्ते पत्ते वाला भाग लेना है। और करीब पाँच से दस पत्ते आपको लेने हैं पके हुए और इसको कूट लेना है, किसी खरल में कुंडी में डाल करके इसको अच्छे से कूट लेने हैं। और पाँच से सात इसमें kali mirch मिलानी है। kali mirch आप सभी जानते हो, जो infection को ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है हमारे भारतवर्ष में kali mirch. पाँच से सात kali mirch लेनी है, पाँच से सात पत्ते लेने हैं, अच्छे से कूट करके उसकी चटनी बना लीजिए, थोड़ा सा पानी डाल लीजिए और उस चटनी का आप सिर्फ तीन दिन सेवन कीजिए, सुबह खाली पेट, ठीक है, अगले दिन सुबह खाली पेट, फिर तीसरे दिन सुबह खाली पेट। मात्र तीन दिन आपको प्रयोग करना है, चौथे दिन आपको लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपकी सभी प्रकार की गर्मी जनित जितने भी रोग है, चाहे गर्मी लीवर पे हो, गर्मी हो, पेट में infection हो, उल्टी हो, दस्त हो, मरोड़ हो, खूनी दस्त आपको लगे हो, तो पहली डोज में आपको बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलेगा। सौ प्रतिशत आपकी ये बीमारियां ठीक हो जाएगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, क्योंकि हमारे भारतवर्ष में बहुत ही ज़्यादा तला हुआ, भुना हुआ या फास्ट फूड का सेवन ज़्यादा करते हैं, उनके कारण बहुत ज़्यादा ये बीमारियां देखी जाती है। तो उसको ठीक करने के लिए आपको दवाइयाँ खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ इस फार्मूले का प्रयोग करके आप इन बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। नमस्कार, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।